नेक्स्ट कॉलर है राजस्थान से आशा रानी जी, स्वागत है आपका।
हेलो।
हाँ जी, बोलिए।
हेलो। हाँ नमस्कार जी।
नमस्कार।
वो मेरे हर्निया की दिक्कत है यार, हार्ट की थोड़ी दिक्कत है।
हार्ट की दिक्कत है और
हर्निया की हर्निया
हर्निया, अच्छा। उम्र क्या है आपकी?
उम्र चौपन पचपन साल।
अच्छा देखिए, हर्निया अगर मामूली सा है तो ठीक हो सकता है और उसके लिए आप पेट ठीक कर लें, हर्निया ठीक हो जाता है।
हाँ जी।
पेट ठीक करने की अच्छी दवाइयाँ, मेयारी स्टैंडर्ड दवाइयाँ लें। कोई भी पेट साफ़ करने की दवाई ना लें, पेट का सिस्टम ठीक करने की दवाएं लें। और देखिए, गिलोय आती है एक जड़ी बूटी जिसे सभी जानते हैं, या लिख लें आप गिलोय। गिलोय की को ले लीजिए, सूखी भी मिलती है, सूखी भी ले लें सौ दो सौ ग्राम, और इसका पाउडर बना लें। और एक चुटकी गिलोय सुबह, एक दोपहर, एक शाम, एक चुटकी में जितना आता है पाउडर बनाकर आप खाने से पहले, खाने के बाद लिया करें। आपको अगर ये मामूली है तो ठीक हो सकता है। हार्ट के लिए आपको सात आठ महीने भी अगर सब्र रख सकते हैं तो उसको फ़ायदा होता है। हार्ट की एक अच्छी दवा नींबू का रस, नींबू का रस, अदरक का रस और नींबू, अदरक और लहसुन, लहसुन का रस, ये तीनों का एक एक लीटर रस निकालिए। ये दुनिया की बेहतरीन दवाओं में यानी घरेलू नुस्खों में आता है। इसे अरबी नुस्खा कहते हैं। और ये इतने मर्ज़ों में काम आता है पेट के लिए। पहले मैं ये बता दूं कि नींबू, अदरक और लहसुन का रस एक एक लीटर निकालें और एक लीटर आपको लेना है जैतून का सिरका, विनेगर जैतून या जैतून का सिरका कहते हैं, मुश्किल से मिलता है, असली लें। इन सबको मिला दें। अब ये एक दवा तैयार होगी आपकी, पाँच महीने चलेगी। तीन चम्मच सुबह, तीन चम्मच दोपहर, तीन चम्मच शाम, दो बार से तीन बार तक ले सकते हैं। ये हार्ट के लिए एक तोहफ़ा है, ब्लड प्रेशर वालों के लिए एक तोहफ़ा है और कोलेस्ट्रॉल वालों के लिए एक तोहफ़ा है, पेट के मरीज़ों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और होता है। और फालिज ज़दा लोगों जिनको पैरालिसिस हुआ है उनके लिए ये दो से तीन बार तीन तीन चम्मच पिया करें। खूब भगवान से मदद मांगे। ये नुस्खा बहुत कामयाब है, हर उस आदमी को लेना चाहिए जो पैंतालीस साल से ज़्यादा का है, ताकि ये सारे रोग उनको ना हो सके।